नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं काफ़ी एक मन को विचलित करने वाला टॉपिक है कि भारत के जो अमीर 1% आबादी के जो लोग हैं उनके पास देश की कुल संपत्ति का 40% से भी अधिक हिस्सा है। इसको ऐसे समझाऊं कि भारत के अंदर 100 लोग रह रहे हैं और भारत के पास 100 रुपया ही है। अब इस 100 लोगों में से एक इंसान के पास इस 100 रुपये में से 40 रुपये से भी ज़्यादा का हिस्सा है। तो यानी ये कितना ज़्यादा भयानक दृश्य है कि बाकी जो लोग बच गए उनके पास कितना हिस्सा आएगा। खैर, अभी हम इस रिपोर्ट के बारे में बात करेंगे कौन सी रिपोर्ट आई है और इसको कैसे दूर किया जाएगा। और थोड़े टाइम पहले भी एक ऐसी रिपोर्ट आई थी जिसमें ये बात बोली गई थी कि भारत में जो गरीब लोग हैं वो और गरीब होते जा रहे हैं और जो अमीर हैं वो और ज़्यादा अमीर होते जा रहे हैं। खैर, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए तो मैं बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक मिलेगा आपको, वहां से आप इस वीडियो की पीडीएफ जो डाउनलोड कर सकते हैं। तो एक रिपोर्ट आई है, उस रिपोर्ट का नाम है सर्वाइ-, survival of the richest the India story. ये ऑक्सफैम की रिपोर्ट है। इस रिपोर्ट में ये बात बोली गई है कि भारत के जो अमीर 1% आबादी के जो लोग हैं उनके पास देश की जो नेट वेल्थ है उसका 40% से भी अधिक हिस्सा है। सेम टू सेम जो 2012 और 21 के दौरान जो नीचे की आबादी है, मैं आपको एक इमेज दिखाऊंगा, उस इमेज में आप समझेंगे कि मैं कहना क्या चाह रहा हूँ कि जो नीचे की, जो सबसे नीचे लोअर बॉटम रह गई, उनके पास देश की संपत्ति का मात्र 3% ही हिस्सा है। इसको एक इमेज के थ्रू अगर समझाने की कोशिश करूं तो समझिए अपना देश, इस देश का अगर हम जमीन को बांटने जाएं तो 1% जो लोग हैं उनके पास आप देखेंगे तो इतनी जमीन आएगी, 9% लोगों के पास इतनी हिस्सा आएगा, 40% लोगों के पास इतना हिस्सा आएगा और 50% लोगों के पास सिर्फ इतना ही हिस्सा आएगा अगर हम इसको वेल्थ के अकॉर्डिंग डिवाइड करें तो। तो यहाँ पर आप समझेंगे कि आज की डेट में भारत की क्या स्थिति होती जा रही है। और आपको ये भी बताएंगे कि ये जो रिपोर्ट लाई गई है उस उन्होंने उनका बेस क्या है, उन्होंने किस बिहाफ पे ये जो रिपोर्ट है वो तैयार की है। खैर, ये जो रिपोर्ट Oxfam International जो अपनी जो रिपोर्ट है डेवोस के अंदर एक world economic forum annual meeting हो रही थी, उस मीटिंग के दौरान अपनी इस रिपोर्ट को पेश किया। और इस रिपोर्ट में बोला गया कि भारत के जो सबसे 10 अमीर व्यक्ति हैं अगर उनके ऊपर पचास पर, पा-, सिर्फ 5% टैक्स बढ़ा दिया जाए या लगा दिया जाए तो जो देश के अंदर जो बच्चे ऐसे हैं जो मतलब कि स्कूल में नहीं है उनका दोबारा से रजिस्ट्रेशन या फिर कहें कि उनको वापस, अ, पढ़ाई के सेक्टर में या फिर उनको स्कूल में वापस लाया जा सकता है। इतना धन जनरेट हो जाएगा सिर्फ भारत के 10 सबसे अमीर व्यक्तियों के ऊपर टैक्स लगाने के ऊपर। तो आप समझिए कितना रुपया है इन अमीर के, अमीर लोगों के पास।
अब इसके अलावा जो मेन पॉइंट है इस रिपोर्ट के उनके ऊपर हम डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले हम जेंडर इनइक्वालिटी और फिर हम सोशल इनइक्वालिटी के बारे में बात करेंगे, क्योंकि इसमें जेंडर इनइक्वालिटी के बारे में ही बोला गया। जेंडर इनइक्वालिटी के ऊपर बात करते हुए रिपोर्ट कहती है कि भारत में जो पुरुष हैं अगर वो 100 रुपया कमा रहा है, वही काम करते हुए एक लेडी सिर्फ 63 रुपये ही कमा पा रही है। मतलब काम में कोई फर्क नहीं है, इक्वल काम है, लेकिन इनकम में उनका फर्क आ जाता है। वहीं बोला गया इस रिपोर्ट के अंदर जो सोशल और फाइनेंशियल रूप से बेहतर स्थिति में जो लोग हैं उनकी तुलना में कोई जिस सोशली अच्छा है, इकोनो फाइनेंशियली वो अच्छा है, अगर वो एक जॉब कर रहा है और उसी की लेवल की जॉब एक दूसरा व्यक्ति कर रहा है, जैसे कि इसमें बोला गया है अनुसूचित जाति और जो ग्रामीण मजदूर हैं अगर वो काम कर रहे हैं तो उनकी इनकम में 55% या 50% ही रहती है। तो यहाँ पर भी एक तरीके से इनइक्वालिटी देखने को मिलती है। इसके अलावा जो सोशल इनइक्वालिटी के ऊपर इसने अपनी रिपोर्ट पेश की ऑक्सफैम India ने के अनुसार कि सिर्फ और सिर्फ अमीरों के ऊपर प्राथमिकता देने के कारण भारत में जो देश के अंदर वल्नरेबल यानी जो हाशिए पर रहने वाले जो समुदाय हैं, जैसे कि दलित हो गए, आदिवासी हो गए, मुस्लिम होगी, महिलाएं होगी, और जो इनफॉर्मल सेक्टर के अंदर जो लोग हैं उनको बहुत ज़्यादा सफ़र करना पड़ता है, वो जो लोग हैं वो पीड़ित बहुत ज़्यादा हैं। इसके अलावा भारत में जो अमीरों की तुलना में गरीब असमान रूप से ज़्यादा और हाई टैक्स का भुगतान कर रहे हैं और आवश्यक वस्तुओं और सेवाओं पर भी अधिक खर्च कर रहे हैं, ये सारी बातें जो हैं वो इस रिपोर्ट में बोली गई हैं। अब बात आती है कि इस रिपोर्ट में जो ये बात बोली गई है तो इसका उपाय क्या है। खैर इन्होंने भी अपने उपाय दिए हैं कि कैसे इन सब चीज़ों को दूर किया जा सकता है। सबसे पहले असमानता को कम करना है और यहाँ पर एक जनरेट करना है रिवेन्यू अपने सोशल प्रोग्राम के लिए, तो राजस्व की व्यवस्था अगर धन लेना है तो ये रिवेन्यू जनरेट करना है, तो इसके लिए विरासत पर, संपत्ति पर, भूमि पर ये जो टैक्स है, इनके साथ साथ जो नेट वेल्थ टैक्स है उसको भी इंक्रीज करना पड़ेगा। और नेशनल हेल्थ पॉलिसी के अकॉर्डिंग उन्होंने बात बोली थी कि 2025 तक जो हेल्थ सेक्टर है उसके ऊपर 2.5% जीडीपी का खर्च करना होगा। साथ ही साथ शिक्षा के ऊपर भी जीडीपी का 6% जो है वो खर्च करना होगा, जो एक ग्लोबल बेंचमार्क है। ऑक्सफैम ने इन मुद्दों के रूप में अमीरों पर भी टैक्स की वृद्धि का भी एक तर्क दिया था कि भी अमीरों के ऊपर भी टैक्स बढ़ाया जाना चाहिए, जो उनका मिनिमम रेट है उसको भी बढ़ाने की जरूरत है, ये ऑक्सफैम ने एक सुझाव दिया था। इसके अलावा Oxfam International ने जो फूड कंपनीज हैं जो बहुत ज़्यादा प्रॉफिट कमाती हैं इन्फ्लेशन के दौरान, मतलब कि ऐसा आ गया हाल जहां पर लोगों के पास काम नहीं है लेकिन उनको खाना तो पड़ेगा। अब फूड कंपनीज हैं उसमें बहुत ज़्यादा कमाएंगी। फॉर एग्जांपल आपको कोरोना के टाइम में आपने देखा होगा तो ये किराने की दुकान हो गई, ये तो दुकानें बंद होने वाली थी नहीं, तो यहाँ पर इन कंपनियों ने मुनाफा कमाया। तो यहाँ पर इन्होंने एक सुझाव दिया Windfall Tax का। Windfall Tax के बारे में हम डिस्कस करेंगे, इसको अप्रत्याशित कर भी कहा जाता है।
इसके पीछे इनका विचार ये था कि इन कंपनियों को खाद्यान्न यानी कि जो फूड है और अन्य आवश्यक वस्तुओं की बड़ी कीमतों का लाभ तो होता ही होता है, तो उन्हें सरकार अगर अपने पास लेगी कुछ लाभ का अपना हिस्सा, तो वो गरीबी और असमानता को दूर करने में मदद कर सकते हैं। पुर्तगाल के अंदर भी ऐसा हुआ था, सुपर मार्केट और हाइपर मार्केट की जो एक चेन थी उसके साथ साथ जो ऊर्जा कंपनीज थी और जो फूड रिटेलर्स थे उनके ऊपर Windfall Tax लगाया गया था। अब इसका सोर्स क्या है जो इन्होंने ये बातें बोली हैं, इतने बड़ा बड़ा बोल दिया कि भाई देश की 1% आबादी के पास इतना ज़्यादा धन है, 40% से भी ज़्यादा देश का उनके पास धन है, तो इन्होंने ये सब चीज़ें इकट्ठी कहाँ से की? तो इन्होंने अपनी जो डेटा है उसका सोर्स भी बताया। इन्होंने बताया कि ये जो रिपोर्ट है देश की संपत्ति की असमानता और अरबपतियों की संपत्ति के बारे में जो उनको जानकारी मिली वो फोर्ब्स, क्रेडिट सुइस सहित कोई सारे जो स्रोतों को उनके ऊपर आंकड़ों के ऊपर आधारित है। साथ ही साथ इन्होंने नेशनल सैंपल सर्वे और यूनियन बजट के जो डॉक्यूमेंट है, साथ ही साथ जो पार्लियामेंट के अंदर जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं उन सबको ध्यान में रखते हुए अपनी इस रिपोर्ट को उन्होंने बनाया। तो ये आपको सोर्स पता चल गया। इसके अलावा जो Windfall Tax है अभी थोड़ी देर पहले आपके सामने आया, वो क्या है? देखिए Windfall Tax या फिर हम बात करें अप्रत्याशित कर, उस वक्त लगाया जाता है जब असाधारण लाभ होता है। असाधारण लाभ का मतलब कि भारत के अंदर या फिर कहीं पर भी किसी देश में आर्थिक संकट हो गया, युद्ध हो गया या फिर कोई प्राकृतिक आपदा आ गई, तो उस समय उनको लाभ होता है। उन्होंने सोचा नहीं था, उससे ज़्यादा लाभ हो जाता है। तो यहाँ पर जो टैक्स लगाया जाता है उसको बोला जाता है Windfall Tax. अब एक क्षेत्र जहाँ इस तरह के करों को नियमित रूप में जो चर्चा रहती है वो है तेल बाजार, जहाँ पर मूल्यों में उतार चढ़ाव उद्योग को अस्थिर या अनियमित मुनाफे की ओर ले जाता है। तो यहाँ पर तेल के ऊपर भी Windfall Tax लगता आ रहा है। तो Windfall Tax आप लोगों को समझ में आ गया। अब ये Oxfam International क्या है? देखिए Oxfam International जो है वो 21 इंडिपेंडेंट चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशन का एक संगठन है, कॉन्फेडरेशन है। साथ ही साथ ये 90 से अधिक देशों के लोगों ने, 90 से अधिक जो देश हैं इसके अंदर जुड़े हुए हैं। इसका जो मेन ऑब्जेक्टिव है वो गरीबी से उत्पन्न होने वाला जो अन्याय है उसको समाप्त करना। साथ ही साथ ऑक्सफैम क्या करती है, लोगों को गरीबी से बाहर निकालने के लिए उनको मतलब एक प्रैक्टिकल, एक इनोवेटिव वे जो है वो बाहर लेके आती है। साथ ही साथ संकट में जो संकट आने पर जीवन को बचाने के लिए और जो आजीविका है उसको पुनर्निर्माण में भी ये मदद करती है। ये अभियान चलाते हैं कि गरीबों की आवाज़ उन लोकल और ग्लोबल डिसीजन तक पहुंचे जिनके डिसीजन गरीबों को प्रभावित करते हैं। तो ये हो गए आपके सामने Oxfam International. उम्मीद करता हूं कि जो आज का जो टॉपिक है वो आप लोगों को समझ में आ गया होगा। काफ़ी ज़्यादा विचलित करने वाली एक बात आती है। थोड़े दिन पहले भी एक ऐसी बात आई थी जहां पर यह बात बोली गई थी कि गरीब और ज़्यादा गरीब होता जा रहा है और अमीर और ज़्यादा अमीर होता जा रहा है और इनके बीच का जो डिफरेंस है वो कम होने का नाम ले ही नहीं रहा, बल्कि बढ़ जरूर रहा है। तो काफ़ी ज़्यादा चिंताजनक बात है। सरकार को इन चीज़ों के ऊपर बहुत ज़्यादा डिबेट या फिर कुछ ना कुछ ऐसी पॉलिसीज लानी चाहिए ताकि ये जो असमानता है इसको दूर की जा सके। खैर वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कुछ ज़्यादा ही पसंद आ गए हैं तो शेयर भी कर सकते हैं वीडियो को एज वेल एज चैनल को भी। पीडीएफ के लिए मैं फिर से बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you for watching this video.